So hey guys welcome back to our YouTube channel IGNOU TV. I hope कि आप सभी ठीक होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम IGNOU के कोची रीजनल सेंटर को लेकर एक इम्पोर्टेंट अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि IGNOU से related latest updates and information आपको सबसे पहले मिले। तो स्टूडेंट्स, अगर आपका रीजनल सेंटर कोची है तो IGNOU की तरफ से कोची रीजनल सेंटर के स्टूडेंट्स के लिए June 2024 टर्म एंड एग्जाम्स के लिए ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिशन की गाइडलाइंस रिलीज कर दी गई है। आप अपने असाइनमेंट्स ऑनलाइन गूगल फॉर्म के थ्रू सबमिट कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको कुछ गाइडलाइंस फॉलो करनी है। फर्स्ट, आपको अपनी सारी डिटेल्स करेक्टली मेंशन करनी है, क्योंकि अगर कोई भी डिटेल्स जैसे कि सब्जेक्ट कोड या एनरोलमेंट नंबर में गलती हुई तो आपके असाइनमेंट्स के मार्क्स डिडक्ट हो जाएंगे। सेकंड, आपको सिर्फ हैंड रिटन असाइनमेंट्स की स्कैन्ड कॉपी ही सबमिट करनी है। प्रिंटेड फॉर्मेट में असाइनमेंट्स एक्सेप्ट नहीं करे जाएंगे। थर्ड, असाइनमेंट्स आपको सिर्फ डॉक्यूमेंट या पीडीएफ फॉर्मेट में ही सबमिट करने हैं, जिसकी साइज 100 एमबी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। फोर्थ, अगर आप ऑलरेडी अपने असाइनमेंट्स की हार्ड कॉपीज अपने स्टडी सेंटर में सबमिट कर चुके हैं तो दोबारा से ऑनलाइन सबमिट करने की नीड नहीं है। फिफ्थ, ऑनलाइन असाइनमेंट्स सिर्फ गूगल फॉर्म के थ्रू ही सबमिट करने हैं, जिसकी ऑफिशियल लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है। जिन भी स्टूडेंट्स ने ईमेल के थ्रू अपने असाइनमेंट्स सबमिट करे हैं उन्हें दोबारा से गूगल फॉर्म प्रॉपरली फिल करके अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करना है। सिक्स्थ, हर सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग गूगल फॉर्म फिल करके सबमिट करने हैं। अगर आपके फाइव सब्जेक्ट्स हैं तो आपको five separate Google form submit करने हैं। याद रहे कि कोई भी फॉर्म रिपीट नहीं होना चाहिए। सेवेंथ, जो भी डॉक फाइल या पीडीएफ आप सबमिट करेंगे उस फाइल का नेम ये होना चाहिए। एट्थ और आखिरी पॉइंट ये है कि जो भी गूगल फॉर्म आप सबमिट करेंगे उन सभी को एक ही मेल आईडी से सबमिट करना है। मल्टीपल मेल आईडी से सबमिट किए गए असाइनमेंट्स एक्सेप्टेबल नहीं है। और अगर आप मल्टीपल आईडी से सबमिट भी करते हैं तो जो मेल आईडी आपने सबसे पहले फॉर्म में यूज करी होगी सिर्फ वही कंसिडर करी जाएगी। तो ये थी सारी गाइडलाइंस जो आपको ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करने से पहले फॉलो करनी है।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करिए और ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।